फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में एक बिल्कुल नई प्रक्रिया आपको बताने वाला हूं, जो आज की डेट याद रख लेना बारह सितंबर दो हज़ार तेईस, इससे पहले पूरे यूट्यूब पर आपको नहीं मिलने वाली है। अब जो मैं आपको बताऊंगा बहुत ध्यान से सुनना और समझना, क्योंकि एक ऐसी चीज जो कि बहुत हटके है। अभी soch par prahaar पर जो मैंने वीडियो डाला वो डीवी डिस्चार्ज पर था, जिसमें मैंने बताया कि डीवी डिस्चार्ज में जो आपको प्रैक्टिकल समस्याएं आ रही है उनको कैसे आपको हैंडल करना है। आज की इस वीडियो में डीवी के केस में मैं डिस्चार्ज से भी बड़ी बात आपको बताने वाला हूं, और अगर आप समझ गए तो दोस्तों बहुत आपको फायदा मिलेगा। देखिए, डीवी का एक केस आपके ऊपर हो गया, आपने देखा पूरा का पूरा केस झूठा है। अब डिस्चार्ज पर ऑलरेडी मैं कई सारे वीडियो बना चुका हूं, बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व कर चुका हूं जो कहते थे साहब हमारे यहाँ तो डिस्चार्ज ही फाइल नहीं हो रहा। अब इसी कड़ी में हम आगे बढ़ने जा रहे हैं, आज आपको समझाने सिखाने जा रहे हैं कि डीवी के अंतर्गत एक प्रोविजन और है। अब क्या प्रोविजन है, देखिए जो मैं बता रहा हूं ना, ये dv act के अंतर्गत नहीं लिखा हुआ है, इसीलिए आदमी कंफ्यूज हो जाता है, अवेयरनेस नहीं है तो आदमी कहता है यार ऐसा तो कोई प्रोविजन ही नहीं है। डिस्चार्ज में भी यही कहते हैं, लेकिन जो डिस्चार्ज हुए, जो जजमेंट आए, जो हम डेली डिस्चार्ज फाइल करते हैं, उस पर ऑब्जेक्शन करते हैं, आर्ग्यूमेंट करते हैं, वो क्या है? अगर प्रोविजन नहीं हो रहा तो कोर्ट कैसे एडमिट कर लेगा? यानी प्रोविजन तो है, अवेयरनेस नहीं है। अब क्या है, आज जो मैं आपको बताने वाला हूं वो डिस्चार्ज से भी बड़ी चीज, यानी अगर आपके ऊपर डीवी का कोई केस हो गया, झूठा है, तो आप पूरे के पूरे केस को डिसमिस करा सकते हो। हम डिस्चार्ज की बात ही नहीं कर रहे, हम ऑब्जेक्शन की भी बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं, हम कोर्ट को कह रहे हैं ये पूरा मुकदमा झूठा, पूरा मुकदमा ही खत्म करो सबके ऊपर एक साथ ओवरऑल। अब देखो सिंपल क्या होता है स्ट्रेटेजी, डीवी का केस आया, आप कहते हो साहब हम जिससे भी बात कर रहे हैं वो कह रहे हैं इसमें हम ऑब्जेक्शन फाइल करेंगे। What is objection? Objection is nothing, objection reply का ही दूसरा नाम, नाम है, यानी कि आप अपना रिप्लाई फाइल कर रहे हो। रिप्लाई फाइल कर रहे हो मतलब आप कोर्ट को कह रहे हो कि ठीक है हमने रिप्लाई फाइल कर दिया, प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाए, यानी आपने डिस्चार्ज भी फाइल नहीं किया, आप सीधा रिप्लाई पे आ गए। फिर मैंने बीच में डिस्चार्ज को डाला कि भाई रिप्लाई से पहले डिस्चार्ज को फाइल करो। आज ये नई चीज कि आप डिसमिसल पिटीशन भी फाइल कर सकते हो। अभी डिसमिसल पिटीशन क्या है, आपने कोर्ट को यह चीजें बताई कि ये पूरा खारिज हो सकता है, पूरा केस। अब फिर बात आ गई सब कौन से प्रोविजन में लिखा है, फिर वही बात आ गई कि जो सिविल है बहुत बड़ा है। उस वीडियो में मैंने आपको ये बताया जो सिविल मैटर्स होते हैं यानी कि दीवानी मुकदमे, वो सिविल इतना बड़ा है कि आपने देखा होगा बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल केस चलता है और खत्म नहीं होता। क्यों? क्योंकि एक्ट एक दूसरे से कनेक्ट होते चले जाते हैं, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरी चीज, और कई बार तो पूरा जीवन निकल जाता है लेकिन सिविल केस समाप्त नहीं हो पाता। और इस सिविल केस में बहुत सारे प्रोविजन है, और डिसमिसल के लिए हम कौन कौन से प्रोविजन यूज कर सकते हैं, ये आपके कंटेंट पे डिपेंड करेगा कि हम क्या चीज उठा करके कैसे कोर्ट के सामने पेश कर सकते हैं। इसीलिए दोस्तों ये होता है कि आदमी कई बार कोशिश करता है कि मैं खुद से कर लूं, क्यों नहीं कर पाता? क्योंकि इतनी गहराई, सिविल इतना गहरा है कि आप सालों तक प्रैक्टिस करोगे तब सीख पाते हो, और जितने सीख भी चुके हैं बहुत सीनियर भी है इसमें, उनको भी किताबें खोलनी पड़ती हैं, कोई भी याद नहीं रख सकता, इतनी गहराई है। तो फिर ऐसे में आप सोचो कि क्या ये संभव है कि हम अपने आप ही अपनी पिटीशन को एनालाइज करके देख रहे हैं कैसे डिसमिस होगी? नहीं, क्योंकि हर एक का अपना फील्ड है। और दोस्तों इसीलिए अब डिसमिसल के बारे में कोई वीडियो क्यों नहीं है? डिस्चार्ज पे तो फिर भी अब आपको मिल जाएंगे। डिस्चार्ज पे भी जब मैंने शुरू किया था उस समय पे वीडियो नहीं मिलते थे, आज आपको डिस्चार्ज पे वीडियो मिल जाएंगे। आज ये डिसमिसल पे वीडियो बना रहा हूं, इसके बाद आपको डिसमिसल पे भी वीडियो मिलने लग जाएंगे, क्योंकि ये यूट्यूब है, यहाँ पर एक चीज की पता नहीं कितनी मल्टीपल कॉपीज बनती है। खैर उस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता, बात सारी ये है कि लोगों में अब इसके बाद डिसमिसल को लेकर भी अवेयरनेस आएगी। पर अवेयरनेस आने से इतना तो पता चल जाएगा कि ये हमारा राइट है, लेकिन इसको करें कैसे, प्रैक्टिकल लेवल पे कैसे करें। कल मैं कमेंट पढ़ रहा था मेरी उस पर, सर आपके वीडियो दिन रात देखकर हमारी आंखें खराब हो गई, और जब हम काउंटर केस करने जा रहे हैं तो पुलिस हमारा केस ही दर्ज नहीं कर रही। तो मैंने उन्हें पहले एक रिप्लाई करने वाला था, मैंने कहा भैया इतना ही आसान होता काउंटर केस दर्ज करना तो हर कोई मजे की जिंदगी जी रहा होता, एफ I R के बाद पता नहीं कितने काउंटर केस करके बैठा होता। It is not so easy. Counter case पे वीडियो में केवल आपको बताया गया कि आपके अधिकार क्या हैं, लेकिन उनकी प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन कैसी होगी उसके लिए आपको एक्सपर्टीज चाहिए। ऐसा नहीं कि चार सेक्शन जाने और जाके आप डालोगे और डल भी जाएंगे और वो आ भी जाएंगे और रिलीफ भी मिल जाएगा, कभी नहीं हो सकता। तो वही चीज है, आपको यहाँ वीडियो से केवल जानकारी मिल सकती है कि आपके अधिकार क्या हैं, अरे हमें हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, बट उस नेक्स्ट स्टेप को लेने के लिए जो एक्सपर्टीज चाहिए वो जरूरी है। अगर आपके पास एक्सपर्टीज नहीं है तो उन चीजों का प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन नहीं हो पाएगा। फिर तब ऐसा कमेंट आता है कि साहब हमने वीडियो तो देखा था, हो नहीं पा रहा। ठीक है, हो सकता है कि नहीं हो पा रहा क्योंकि हर चीज इतनी आसान तो है नहीं। पर दोस्तों डिसमिसल पिटीशन बनती है, डिसमिसल पिटीशन सक्सेसफुल भी होती है। डिसमिसल पिटीशन को आप फाइल भी कर सकते हो at initial stage D V act में। ये हमारी तरफ से डिसमिसल पिटीशन एक गलत है और इस पे जजमेंट भी कोर्ट को करना पड़ेगा। और अगर जजमेंट हमारे फेवर में होता है तो बात ही क्या है, केस ही खत्म। और जजमेंट अगर हमारे फेवर में नहीं भी होता है तो भी हमारे पास राइट आ गया कि हम सेशन कोर्ट में उसको चैलेंज कर सकते हैं। तो यानी कुल मिला के बात यह है कि पिटीशन को पूरे तरीके से खारिज करने के लिए डिसमिसल पिटीशन, डीवी पिटीशन में से नाम हटवाने के लिए डिस्चार्ज पिटीशन, ये कुछ ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल हैं जो हम शुरुआती दौर में कर सकते हैं। अब शुरुआती दौर में अगर हमने कर लिया तो कर लिया, और शुरुआती दौर में नहीं करा तो फिर दोस्तों कुछ होने वाला नहीं है, फिर हम भटकते पंछी बन जाएंगे। आपको एक उदाहरण बताता हूं, शायद आपको समझ में आए जो मैं कहना चाह रहा हूं। देखिए, एक बड़ा सा हॉल होता है, फॉर एग्जाम्पल हमारा एक जिम है जिसमें हम पर्सनली शाम के समय थोड़ी एक्सरसाइज वगैरह कर लेते हैं। उस पूरे हॉल में, जो जिम का हॉल है, चारों तरफ से सब बंद है, केवल एक रास्ता खुला हुआ है जो हमने थोड़ा सा बाहर से सनलाइट आने के लिए रखा हुआ है। कई बार ऐसा होता है कि कोई पक्षी उसके अंदर आ जाता है, चिड़िया वहां से घुस जाती है और वो जिम के अंदर आ जाती है, जिम बंद है चारों तरफ से और कोई रास्ता नहीं। अब वो चिड़िया फड़फड़ाती है, उड़ती है, कभी पंखे पे बैठ रही है, कभी कहीं बैठ रही है। क्यों? वो परेशान हो रही है, उसे बाहर निकलना है, पर वो बाहर निकल नहीं पा रही।
कभी वो इस दीवार पर ठुंग मारती है, कभी उस दीवार पर ठुंग मारती है, बेचारी गिर जाती है कई बार नीचे परेशान होकर के। गर्म भी होता है कई बार वहां पे अंदर दिन के टाइम पे। अब बाहर कैसे निकले? और कई बार हम ऐसे देखते हैं कि जब जिम खोलते हैं तो वहां कोई पक्षी मरा पड़ा होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि वो अंदर तो वहां से आ गई, अब बाहर निकलने का रास्ता उसको नहीं मिल रहा। बाहर निकलने का तो एक ही रास्ता है ना, वो छोटा सा, लेकिन वो क्या कर रही है, कभी इधर सर मार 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 रही है और घायल हो रही है और लास्ट में अपनी जान दी बैठती है। लेकिन अगर वो केवल उसी रास्ते पे आ जाए कि ये रास्ता मेरे बाहर निकलने का है, वो रास्ता उसको मिल जाए तो उस रास्ते से सीधा बाहर आ जाएगी, जान भी बच जाएगी, उसके हैरेसमेंट भी बच जाएगी जो सिर मार मार के घायल हो रही थी। एग्जैक्टली यही चीज मैट्रिमोनियल विवादों में सब कोई कर रहे हैं। आपके ऊपर झूठे मुकदमे होते हैं, कभी हाई कोर्ट जा, कभी क्वेश्चनिंग में जा, कभी एंटिसिपेटरी बेल में जा, कभी ये कर, कभी वो कर। हम सब अपने अपने सिर एक तरह से दीवारों में मार रहे हैं और रिजल्ट कुछ भी नहीं निकलता। पांच साल के बाद भी आप उसी पोजीशन में होते हैं जहां पर आप शुरू में थे, दस साल बाद भी आप कई बार उसी पोजीशन में होते हैं जहां पर आप शुरू में थे। लेकिन वही चीजों को शुरू करने से पहले अगर आप उस रास्ते की तलाश करते कि ऐसा क्या रास्ता है कि मैं इससे बाहर निकल जाऊं, दोस्तों अगर आप अनुमान लगाएंगे ना, इतने सारे लंबे सालों में आपके कई लाख रुपए खर्च हो जाते हैं। वहीं आप थोड़ी सी मेहनत अगर शुरू में कर लेते इन चीजों को फाइंड आउट करने के लिए कि हमारे पास क्या क्या ऑप्शन है, क्या क्या रास्ते हैं, कैसे हम आगे बढ़ें, और एक एक स्टेप धैर्य के साथ रखते, तो आज आप इस स्टेज में नहीं होते। डेली पता नहीं कितने मैसेज मेरे को आते हैं जहां पर लोग बहुत सारी ब्लेसिंग्स देते हैं, बहुत सारे अप्रिशिएशन देते हैं कि सर आपकी वजह से ये सारी चीजें सॉर्ट आउट हो गई। मुझे नहीं लगता मेरी वजह से हुई, मैं तो यहाँ पे छोटे मोटे लेक्चर्स दे रहा हूँ, तो लेकिन उन लोगों को लगता है ये उनकी महानता है और वो मुझे ऐसे मैसेज कर देते हैं, तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छी फीलिंग आती है कि यार कोई व्यक्ति इतना मान रहा है। लेकिन जब ये वीडियो बनाने मैंने शुरू किया या आज भी जो मैं बना रहा हूं, मुझे नहीं पता चलता कि इससे कुछ लोगों को फायदा मिल रहा है, लेकिन एक्चुअल में लोगों को फायदा मिलता है तब पता चलता है जब कोई जंजाल से, इस वैप से, इस मकड़ जाल से बाहर आता है और वो मैसेज करता है, तो उस मैसेज को देख के बहुत प्रसन्नता मिलती है जो सब चीजों से ऊपर है। तो दोस्तों मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूं ना, वो मुझे लगता है आप समझ गए होंगे, और अगर आप समझ गए हैं तो सबसे पहले डरना बंद कीजिए, जल्दबाजी में पैनिक करते हुए स्टेप लेना बंद कीजिए और बड़े आराम से आगे बढ़ना है। एक एक स्टेप करके चलेंगे, पैसा भी कम लगेगा, हैरेसमेंट भी कम होगी और टाइम भी हमारा बचेगा। ठीक, समझ गए आप सब? तो आपको इसी तरह से आगे बढ़ना है और पैनिक नहीं होना, अपनी लाइफ को एंजॉय करना है। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.